उत्तर प्रदेश के फिरोजाबाद के टूंडला के सुभाष चौराहे पर एस डी एम ने प्राइवेट बसों के खिलाफ एक अभियान चलाया, जिसमें रोडवेज की तरह दिखने वाली प्राइवेट बसों के चालान काट दिए गए, जिसमें एक बस को सीज भी कर दिया गया है।
उत्तर प्रदेश के फिरोजाबाद के टूंडला में एटा और कासगंज से Agra की तरफ चलने वाली रोडवेज के रंग में रंगी प्राइवेट बसों के खिलाफ आज एस डी एम टूंडला डॉक्टर बुशरा बानो ने चेकिंग अभियान चलाया। सुभाष चौराहे पर एस डी एम ने खड़े होकर इस प्रकार की बसों को रुकवाया और उनके कागजों की भी जांच की। इसके साथ साथ एक बस का चालान करने के निर्देश परिवहन विभाग के अधिकारियों को दिए। एस डी एम ने बताया कि प्राइवेट बसों को रोडवेज बस के रंग में रंग कर कुछ लोग यात्रियों को परेशान करने का काम कर रहे हैं। इसी शिकायत के आधार पर आज बसों की चेकिंग की गई।
दिन पहले से ये मेरे पास Khabar आ रही है कि टूंडला में कुछ बसें प्राइवेट होती हैं, लेकिन वो सरकारी बसों के जैसा कलर करवाकर चल रही हैं। तो एक ये बस है UP बयासी बारह चौंसठ है, क्या है क्योंकि इसने अपना फॉल्टी नंबर प्लेट भी लगा के रखी हुई है और है ये प्राइवेट बस और इसने सरकारी बस जैसी चल रही है उनकी तरह कलर करवा रखा है। तो परिवहन विभाग के द्वारा इसे रोका गया है और इसका इसको दो सौ सात में वो सीज कर रहे हैं।
मैडम, जिस तरीके से ये काफ़ी बसें हैं, एक बस आपने आज चालान करके सीज करके उसको बंद करा दिया है और जो बाकी बसें चल रही हैं उस पर क्या मैडम संज्ञान लिया जाएगा?
नहीं, बिल्कुल लिया जाएगा। मैं और जो भी लोग हैं वो इस तरह की अपनी जो गलत बसें हैं, जो प्राइवेट बसें हैं, वो प्राइवेट की तरह ही से चलाएं। अगर वो सरकारी रंग देकर चलाने की कोशिश करेंगे तो उनके खिलाफ भी ऐसी ही कार्रवाई की जाएगी।